Hello students, this is lecture number 5 on relation and function. अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो पहले वाले वीडियोस जरूर देख लें, तभी आपको ये वाला वीडियो समझ आएगा, ठीक है। क्योंकि मैंने relation का सारा कंसेप्ट बहुत अच्छे से लेक्चर नंबर 4 में मैंने बताया हुआ है, ठीक है। उससे पहले मैंने डिटेल में आपको कार्टेशियन प्रोडक्ट का भी बताया हुआ है। तो अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो पहली वाली वीडियोस देख लें, ओके। तो अभी अपन एक with the help of an example we will understand roster form, set builder form, how to find the domain range of any relation. So your question is set A is equals to 1 2 3 4 5 6 and the relation is defined from set A to set A. Relation is defined from set A to set A. ठीक है, मतलब कि जो आपकी relation, जैसे कि मैंने आपको बताया था, relation is defined from the elements of set A to elements of set B, but यहाँ पे आपका elements of set A to elements of set A, मतलब जो मेरा ordered pair है x y, that x y belongs to A and y also belongs to A. Clear है? चलो अब देखिए, ये आपको relation दे रखे हैं। Relation में क्या होता है, एक ordered pair होता है ना, तो ये मैंने ordered pair लिख दिया सच that ये आपको relation दे रखी है y is equals to x plus 1, ठीक है। सबसे पहले आपको क्या करना है, इसका arrow diagram बनाना है, ठीक है। सबसे पहले आपको arrow diagram बनाना है। तो देखिए arrow diagram कैसे बनेगा, आप इसके ऑर्डर्ड पेयर्स लिख लो, ठीक है। ऑर्डर्ड पेयर लिखने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, x की वैल्यूज पुट करनी पड़ेगी इसमें और आपके पास y की वैल्यू मिल जाएगी। तो आप x की वैल्यू क्या क्या पुट करोगे, x belongs to a है ना, मेरा x belongs to a है, तो आप x की वैल्यूज वो एलिमेंट्स ऑफ a put करोगे। तो पहले आप a put करो x में, तो ये मेरा y कितना बन जाएगा, 2 बन जाएगा, ठीक है। फिर जब x की वैल्यू 2 पुट करूंगा तो मेरा y कितना बन जाएगा, 3। फिर 3 पुट करने पे 4 बन जाएगा ये, फिर 4 पुट करने पे ये 5 बन जाएगा आपका, फिर 5 पुट करने पे आपका 6 बन जाएगा, है ना। अब देखिए मेरा set A में 6 भी है, तो अगर मैं इसमें 6 पुट करूंगा ना, अगर मैं 6 पुट करूंगा तो ये क्या बन जाएगा, 6, 7 बन जाएगा। But 7 is not in my set A, क्योंकि आपने बोला ना यहाँ पे कि y should also belongs to A, x belongs to A and y should also belongs to A। तो यहाँ पे जो मेरा आपका 7 है, 7 मेरा set A में बिलोंग नहीं कर रहा ना, तो ये वाला मेरा ऑर्डर पेयर नहीं बनेगा। क्लियर हुआ? तो ये मेरा क्या हो गया इसका, ये मेरा क्या हो गया इसका रोस्टर फॉर्म हो गया, ये मेरा क्या हो गया इसका रोस्टर फॉर्म हो गया। अब अपन इसका arrow diagram बनाते हैं। तो देखिए arrow diagram के लिए क्या करते हो आप, ये मेरा set ए, ये मेरा set बी है, क्लियर है। चलिए अब इसके एलिमेंट्स यहाँ पे लिख दो इसके अंदर, और इसके एलिमेंट्स यहाँ पे लिख दो। तो जो आपका set है वो दोनों सेम ही है, तो ये मैंने लिख दिया यहाँ पे, ठीक है। अब देखिए 1 का relation किसके साथ, 2 के साथ, तो 1 का relation है मेरा 2 के साथ, ठीक है। अब देखिए 2 का ऑर्डर्ड पेयर किसके साथ बना हुआ है, 3 के साथ, तो 2 का 3 के साथ, 3 का फिर 4 के साथ, 4 का फिर 5 के साथ, एंड 5 का फिर 6 के साथ। अब देखो 6 का किसी के साथ नहीं है ना, नहीं है, क्योंकि 6 का 7 के साथ बन रहा था, बट 7 मेरा इस set ए में नहीं है, नहीं है ना, देयरफॉर 6 का किसी के साथ कोई relation नहीं है, ठीक है। देखिए यहां से आपका डोमेन और रेंज वाला कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा। देखिए डोमेन जिसको आप DF से शो करते हो, तो डोमेन क्या है मेरा, डोमेन मैंने आपको बताया था, फिर से लिख देता हूं, domain is set of all elements, all first elements, all first elements of ordered pair in relation, ठीक है। तो यहाँ पे आपका relation क्या है, यहाँ पे आपका relation ये है ना, ये ऑर्डर्ड पेयर इनके सबके ये हैं, तो इन सबका फर्स्ट एलिमेंट क्या है, इसका 1, फिर 2, फिर 3, 4 एंड ये 5। ये मेरे फर्स्ट एलिमेंट ही है ना, 1 2 3 4 5, तो ये मेरा डोमेन हो गया इसका। अगर मैं इसके रेंज की बात करूं तो रेंज क्या है आपका, set of all elements, all second elements, ठीक है। जो आपके ऑर्डर्ड पेयर है ना, relation वाले ऑर्डर्ड पेयर, उसका जो सेकंड एलिमेंट है वो मेरा क्या है आपका, वो है आपका रेंज। देखो सेकंड एलिमेंट क्या है मेरा, 2, यहां से 3, 4, 5 एंड 6, तो ये मेरी क्या होगी आपकी रेंज होगी, ये मेरी रेंज होगी। अब कोडोमेन, तो मैंने आपको बताया था कोडोमेन क्या होता है, the entire set B is your codomain. तो आपका set बी कितना है, 1 2 3 4 5 6, ठीक है ना। The entire set B is your codomain, तो मेरा कोडोमेन हो गया 1 2 3 4 5 6, क्लियर है। तो यहां से देख लो आप, range is not equal to codomain, नहीं है ना। जो मैंने पिछली टर्म पे जो एग्जांपल लिया था उसमें क्या था, रेंज और आपका कोडोमेन सेम था, बट यहाँ पे आपका सेम नहीं है। मैंने आपको बताया था रेंज क्या होती है आपकी, या तो मेरा subset, range is always subset of codomain, range is always subset of codomain, ठीक है ना, range is always subset of codomain. तो ये आपका ये वाला एग्जाम्पल था, ठीक है।
क्लियर हुआ? चलो अब देखो, ये तो मैंने ऑर्डर्ड पेयर वाला देखा है ना, मैंने ऑर्डर्ड पेयर की हेल्प से इसको किया है ना। वैसे अगर आपके पास ये arrow diagram हो, अगर आपके पास ये arrow diagram गिवन हो, तो मैं डोमेन और रेंज कैसे फाइंड करूंगा? फिर देखिए, फिर डोमेन की डेफिनेशन क्या हो जाती है मेरी, set of all the elements of set A which are in relation with the elements of set B। तो यहाँ देखो, अगर मैं set A की बात करूं तो इसमें आपके एलिमेंट्स 1 2 3 4 5 6 है ना, बट जो आपका relation बना रहे हैं set B के साथ वो कौन से हैं, 1 है, 2 3 4 5 है ना, ठीक है। तो ये मेरा इसका डोमेन हो गया। अगर मैं रेंज करूं तो रेंज क्या होगा, set of all the elements of set B which are in relation with set A। मतलब कि B के वो सारे एलिमेंट्स जो आपका A के साथ किसमें हो, relation में हो। तो कौन कौन से हैं आपके, 2 3 4 5 6। और कोडोमेन क्या होगी मेरी, कोडोमेन तो आपका कंप्लीट set B होता है, that is 1 2 6। I think it's clear now. So अभी ये अपना फर्स्ट क्वेश्चन था तो इसलिए मैंने इतना टाइम लिया इसमें। आगे से अपन थोड़ा फास्ट फास्ट करेंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट एग्जांपल है आपका कि इस बार आपको arrow diagram दे रखा है, ये set P है, ये मेरा set Q है, arrow diagram दे रखा है आपको, और आपको करना क्या है इसमें, इस बार आपको relation लिखनी है in the set builder form and in roster form में लिखनी है, ठीक है। देखिए करते हैं, तो यहां से आप ये देखो ना कि मेरा 9 का relation किसके साथ है, 9 का relation है आपका 3 के साथ और -3 के साथ, है ना। तो 9 का relation आपका 3 -4 का relation 2 और -2 के साथ है, ठीक है। और 25 का relation 5 और -5 के साथ है। तो इस arrow diagram को समझ के आपको क्या लग रहा है कि जो मेरा फर्स्ट एलिमेंट है या फिर एलिमेंट ऑफ set P क्या है आपके, स्क्वायर है किसके, एलिमेंट्स ऑफ set Q के स्क्वायर है ना, क्योंकि -3 का स्क्वायर 9, -3 का स्क्वायर 9, ठीक है ना। तो ये क्या है आपके एलिमेंट्स हैं, ठीक है। ये क्या है इसका आपके स्क्वायर है। तो जो मैं रोस्टर फॉर्म में कैसे लिखूं, देखिए आप ऐसे लिखते हो ना, r is equal to, roster form में relation ऐसे लिखता हूँ, r is equal to, फिर ब्रैकेट्स लगाऊंगा, फिर आपका यहाँ पे एक ऑर्डर्ड पेयर होगा, ये मेरा ऑर्डर्ड पेयर हो गया, फिर सच that, अब मैं यहाँ पे इन दोनों का relation लिखता हूँ, है ना, relation लिखता हूँ। तो relation क्या है आपके, जो मेरा फर्स्ट ऑर्डर्ड पेयर का जो मेरा फर्स्ट नंबर है वो क्या है आपका, स्क्वायर है किसका, सेकंड का। तो x square is equal to y, समझ आया? ये मेरा स्क्वायर है ना, sorry x equals to y square, x is equals to y square, x is equal to y square, क्योंकि x equals to y square, इसको मैं वेयर बोलता हूं, where x belongs to P and y belongs to set Q। तो ये मेरा क्या हो गया, इसका रोस्टर फॉर्म हो गया, ठीक है ना, क्लियर हुआ। X is equal to y square, कि आप y मैंने क्या माना, set Q से माना, तो जब आप Q की 3 वैल्यू रखोगे तो आपके पास 9 आएगा, -3 रखोगे तो 9 आएगा, ठीक है। इस वाली बात को मैं ऐसे भी लिख सकता हूं कि x is square of y, है ना, कोई दिक्कत नहीं है। इसको आप ऐसे भी लिख सकते हो x is square of y, ठीक है। तो समझ गए, relation को डिफाइन करूंगा मैं x ordered pair x y such that x is the square of y where x belongs to set P and y belongs to set Q। ये मेरा हो गया रोस्टर फॉर्म, ठीक है, क्लियर हुआ। स्क्वायर ही तो है ना, यहाँ देखो ये आपका स्क्वायर ही तो है 9, और यहाँ क्या है 3 और -3। अगर मैं 3 और -3 का स्क्वायर करूंगा तो मेरे पास 9 आ जाएगा ना। देयरफॉर ये x क्या है आपका, जो ऑर्डर्ड पेयर जो मैं लिखूंगा उसका फर्स्ट एलिमेंट क्या होगा मेरा, स्क्वायर होगा सेकंड एलिमेंट का, क्लियर है। अब इसको आप रोस्टर फॉर्म में लिख दो। देखिए रोस्टर फॉर्म में क्या लिखोगे, पहला एलिमेंट अगर मेरा 9 है ऑर्डर्ड पेयर का, तो दूसरा एलिमेंट क्या होगा मेरा 3 होगा, और पहला अगर 9 है तो दूसरा क्या होगा -3 होगा ना। यहाँ देख लो 9 का relation किसके साथ है, 3 के साथ है और -3 के साथ है, तो दो ऑर्डर्ड पेयर ये बन गए मेरे। फिर 4 का देखो, 4 का relation आपका 2 के साथ, 4 का relation आपका -2 के साथ, फिर 25 का relation आपका 5 के साथ, और 25 का relation फिर आपका -5 के साथ, ठीक है ना। क्लियर हुआ मैंने कैसे लिखा है ये, क्लियर है। चलो फिर आगे देखो, मैंने यहां से देख लिया इसको, 9 का relation किसके साथ बना रहा है, 3 के साथ, तो एक ऑर्डर्ड पेयर ये हो गया, क्योंकि ऑर्डर्ड पेयर क्या शो करता है, बेसिकली relation शो करता है ना between the first element and second element, है ना। तो वही बात, 4 का relation किसके साथ है, 2 के साथ है और -2 के साथ है, तो ये हो गया मेरे ऑर्डर्ड पेयर। फिर 25 ऐसे हो गया, ठीक है। अब देखिए, अब आप इसका डोमेन बताइए, डोमेन, तो डोमेन क्या होता है मेरा, कि जो आपका ऑर्डर्ड पेयर है उसका फर्स्ट एलिमेंट मेरा डोमेन होता है। तो यहाँ देखिए, यहाँ क्या आपके पास 9 है, फिर 9 9 सेम है तो मैं लिखूंगा नहीं दोबारा, ये मेरा 4 है और फिर मेरा 25 है, तो ये मेरा डोमेन हो गया, ठीक है। रेंज क्या होता है मेरा, second element of the ordered pair. तो सेकंड एलिमेंट क्या है मेरा, 3 -3, फिर 2 -2 -5 और 5, है ना। तो चाहो तो आप इसको अरेंज करके लिख सकते हो, that is -2 -3 -5 2 3 5, है ना। चाहो तो आप लिख सकते हो क्योंकि set के अंदर मेरा ऑर्डर मैटर नहीं करता है ना, ये आप मैंने आपको बता दिया था set में, ठीक है। अब इसका अगर मुझे कोडोमेन निकालना है तो कोडोमेन क्या होता है कि जो मेरा सेकंड वाला set होता है वो एंटायर क्या होता है, कोडोमेन होता है। Therefore set Q is my codomain, और ये क्या हो जाएगा मेरा फिर -2 -2 -3 3, ठीक है, फिर 5 -5 और फिर 1, ठीक है। तो जो एंटायर set क्यू होगा वो क्या होगा मेरा कोडोमेन हो गया। तो ये भी आपका क्वेश्चन सोल्व हो गया, ठीक है। अब देखिए, अब यहाँ पे एक बात आती है कि नंबर ऑफ रिलेशंस कितनी होंगी मेरी, नंबर ऑफ रिलेशंस कितनी होंगी, है ना। तो देखिए कुछ भी नया नहीं है इसमें, मैंने आपको क्या बताया, relation क्या होती है आपकी, relation is subset of Cartesian product, है ना। relation क्या होती है आपकी, relation क्या होती है मेरी, सबसेट ऑफ कार्टेशियन प्रोडक्ट होती है, ठीक है। अब देखो, अब नंबर ऑफ सबसेट निकालने का आपको फॉर्मूला मालूम है कि नहीं है? मालूम है ना? How to find number of subsets कैसे निकालते हो आप? मैंने आपको set में बताया था कि 2 की power n, where n is number of element in the set, number of element in set, clear है। तो सेम यही फॉर्मूला आपका नंबर ऑफ relation फाइंड करने में होगा, क्योंकि नंबर ऑफ relation क्या है मेरा, relation आपका सबसेट ही तो है, है ना। तो जितने इस जब कार्टेशियन प्रोडक्ट है, जो मेरा कार्टेशियन प्रोडक्ट है, इसके जितने भी आपके क्या होंगे, पॉसिबल सबसेट होंगे, कार्टेशियन प्रोडक्ट के जितने भी पॉसिबल सबसेट होंगे, तो वही मेरा क्या होगा, नंबर ऑफ रिलेशंस होगा, ठीक है ना। देखिए फॉर एग्जांपल मान लो कि मेरा कोई set ए दे रखा है आपको 1 2 एंड set बी दे रखा है आपको 3 4, ठीक है। और आपको फाइंड करना है, find the number of relations, find the number of relations. तो देखिए सबसे पहले आप क्या निकालोगे, ए क्रॉस बी देख लोगे कि ए क्रॉस बी में मेरे कितने एलिमेंट्स होंगे, ठीक है। तो ए क्रॉस बी कैसे लिखोगे आपका, पहले 1 का 3 के साथ relation बना दो, फिर 1 का 4 के साथ, फिर 2 का 3 के साथ एंड फिर 2 का 4 के साथ बना दो। तो ये मेरे क्या हो गए, 4 हो गए ना, 4 हो गए, ठीक है। It means कि number of elements in A cross B is 4, therefore number of subsets, Number of subsets of A cross B which is also equal to number of relations is also equal to number of relations is equal to 2 की पावर n। Clear है? वेयर n की वैल्यू कितनी है आपकी 4 है, तो 2 की पावर 4 इक्वल्स टू 16। ठीक है, 2 की पावर 4 इक्वल्स टू 16। तो क्या हुआ आपके पास 16 क्या होंगे आपके पास, there will be 16 possible relations, है ना। तो पॉसिबल रिलेशंस कितने होंगे आपके, 16 होंगे। ठीक है, अब देखो दूसरा एग्जांपल लेते हैं। मान लो मेरे पास A है ABC and B है आपके पास ACDE। आपको फाइंड करना है नंबर ऑफ रिलेशंस। ठीक है, तो देखिए इसमें मैं पूरा A cross B नहीं लिखूंगा क्योंकि आपको मालूम है, आपको क्या मालूम है कि number of elements in A cross B कितना होता है मेरा, याद है ना, number of elements in A cross B कितना होता है मेरा, m into N बोल के याद है, याद है कि अगर मेरे किसी set A में कितने हैं, m elements हैं, और set B में कितने एलिमेंट्स हैं आपके, n elements हैं, तो A cross B में कितने एलिमेंट्स होंगे मेरे, m into n। तो यहाँ देखो A में कितनी है, 3 है, B में कितने हैं, 4, तो 3 4 जा 12, है ना। तो इसका मतलब कि जो मेरा A cross B है उसमें कितने एलिमेंट्स हैं, 12 एलिमेंट्स हैं। ठीक है, अब देखो, अब अगर आपको नंबर ऑफ रिलेशंस फाइंड करने हैं, नंबर ऑफ relation फाइंड करने हैं, तो नंबर ऑफ relation फाइंड करने का मतलब क्या है कि आपको क्या करना है, आपको क्या करना है, आपको नंबर ऑफ सबसेट निकालना है किसका, ए क्रॉस बी का। तो नंबर ऑफ सबसेट कैसे निकालते हो, 2 की पावर n से निकालते हो, where n is number of elements in A cross B, और जो मैं निकाल चुका हूं कितने हैं, 12 है। तो नंबर ऑफ रिलेशंस कितने हो जाएंगे आपकी, 2 की पावर 12, है ना। अब देख लो 2 की पावर 12 कितना होता है, 2 की पावर 12। ठीक है, तो इतने सारे मेरे रिलेशंस पॉसिबल होंगे, है ना। अब ये है जो आपका, है ना, तो ये तो मैंने रिलेशन, एक रिलेशन लिखी है, है ना, ये मैंने रिलेशन कितनी लिखी है, एक ही लिखी है। ठीक है, तो इसमें भी आपकी काफी सारे रिलेशंस पॉसिबल हो सकती है, है ना। तो जरा इसमें देखते हैं कि इसमें कितने नंबर ऑफ पॉसिबल रिलेशंस हो सकते हैं। तो देखिए P में कितने हैं आपके, 3, Q में कितने हैं, 1 2 3 4 5 6 7, है ना। तो नंबर ऑफ एलिमेंट्स कितने होंगे, नंबर ऑफ एलिमेंट्स होंगे आपके, इन एक P cross Q की बात कर रहा हूं मैं कि P cross Q में कितने एलिमेंट्स होंगे, 3 into 7 that is 21, है ना। अब नंबर ऑफ रिलेशंस कितने हो जाएंगे आपकी, कि 2 की पावर n होती है ना, where n is number of elements in A cross B, तो ये हो जाएगा 2 की पावर 21। तो देख लो 2 की पावर 21, इतने इसमें पॉसिबल रिलेशंस हैं, है ना, और आपने ओनली एक रिलेशन लिखी हुई है, ठीक है ना। तो ये आपके एग्जाम्पल्स थे। नेक्स्ट वीडियो में अपन इसकी एक्सरसाइज डिस्कस करेंगे। So thank you.